तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का अच्छे एवं संपूर्ण शिक्षा देने के एकमात्र स्थान Abhipsa एजुकेशन फॉर एक्सीलेंस के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को याद है, हम बात कर रहे हैं अपने एग्जाम सीरीज मिशन ट्वेंटी ट्वेंटी three के बारे में, और लास्ट क्लास में हम अपने अध्याय आठ बैंकिंग एवं कराधान को स्टार्ट कर चुके थे। लास्ट क्लास में हमने आवर्ती खाता और सावधि जमा खाता से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे, जितने भी टाइप्स ऑफ क्वेश्चन बनते थे, इसको हमने कंप्लीट कर लिए थे। आज की इस क्लास में पार्ट थ्री में मैं आपको आयकर की गणना करने से संबंधित प्रश्नों को सॉल्व कराने वाला हूं, जो कि आपको पांच में से पांच अंक दिलाने वाली है। तो बिल्कुल आ जाइए, मेरे साथ जुड़ जाना है और आज की सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, तो हमारा जो टॉपिक चल रहा था, हमारा जो मिशन चल रहा था, उस मिशन का नाम क्या है? छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा मिशन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, जहां पर मैं आप सभी लोगों को कक्षा दसवीं विषय गणित को पढ़ाता हूं। और आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है उसका नाम क्या है, देख लीजिए, उसका नाम है अध्याय आठ, अध्याय आठ बैंकिंग एवं कराधान, और ये होने वाला है भाग तीन। भाग तीन में हम आयकर की गणना करने से संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं। तो मात्र मैं आपको एक ही क्वेश्चन कराने वाला हूं। एक क्वेश्चन को आपने अच्छे से सीख लिया है तो जितने भी आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे उसको आप इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो एक क्वेश्चन और आपके पांच में से पांच अंक पूरे मिल जाएंगे। चलिए ठीक है, तो आयकर की गणना करने से संबंधित जो आपको दिलाएंगे पांच में से पांच अंक। ठीक है, तो आज जो मैं क्वेश्चन कराने वाला हूं वो थोड़ा सा लंबा होने, भाई आपको लेना है पांच में से पांच अंक, तो थोड़ा सा लंबा करने में दिक्कत क्या नहीं, दिक्कत क्या है। ठीक है, तो चलिए हम सीधा सीधा जाना चाहेंगे अपने क्वेश्चन की ओर, और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, प्रश्न क्रमांक एक। देखिए, अब कई बच्चे तो इस प्रश्न को देखकर ही डर जाएंगे और भाग जाएंगे, सर इतना लंबा चौड़ा प्रश्न हमसे तो बन ही नहीं सकता, बन ही नहीं सकता हमसे, ऐसा करके वो भाग जाएंगे। ये जो प्रश्न है केवल एक स्लाइड में नहीं, दूसरे स्लाइड में भी आया हुआ है। तो इतना लंबा चौड़ा प्रश्न देखकर आपको डरना नहीं है, ये इतना ईजी है, बहुत ज्यादा ईजी होने वाला है। आवर्ती खाता और सावधि जमा खाता से भी ये ज्यादा ईजी क्वेश्चन होने वाला है, बहुत ही ईजी है, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। आ जाओ, चलो अब इस क्वेश्चन को मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। देखो क्या बोला गया है। देखो, तो वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह की बात हो रही है। कौन से वर्ष की? वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह की बात हो रही है, जिसमें से बोला गया कि एक शासकीय कर्मचारी है जिनकी वार्षिक आय जो है मकान किराया भत्ते को छोड़ देंगे तो चार लाख दस हजार रुपए है। एक सरकारी कर्मचारी है जिनकी वार्षिक आय क्या है, चार लाख दस हजार रुपए। सर बिल्कुल यहां तक की कहानी क्लियर है। वह प्रति माह चार हजार रुपए अपने सामान्य भविष्य निधि खाते में तथा चौबीस हजार रुपए वार्षिक जीमा बीमा प्रीमियम में जमा करता है। वह पच्चीस हजार रुपए का राष्ट्रीय बचत पत्र खरीदता है। यानी कि बच्चों वह जो व्यक्ति है वो तीन जगह बचत कर रहा है। कितने जगह? तीन जगह बचत कर रहा है। कौन कौन सी जगह? तो सबसे पहले वो बचत कर रहा है सामान्य भविष्य निधि में, फिर वो बचत कर रहा है वार्षिक जीवन जीवन बीमा प्रीमियम में, और तीसरे जगह बचत कर रहा है राष्ट्रीय बचत पत्र में। ठीक है, तो तीन जगह उन्होंने अपने पैसे को बचत में लगाया हुआ। ठीक है, चलो फिर आगे की कहानी क्या कहती है कि प्रधानमंत्री राहत कोष में जो कि सौ प्रतिशत कर मुक्त है में बीस हजार रुपए तथा वृद्धाश्रम में बारह हजार रुपए जिसका पचास प्रतिशत कर मुक्त है और पचास प्रतिशत पर टैक्स लगने वाला दान करता है। यानी कि ये जो सरकारी कर्मचारी है वह दो जगह दान करता है, पहला प्रधानमंत्री राहत कोष में बीस हजार रुपए और दूसरा वृद्धाश्रम में बारह हजार रुपए दान करता है। सर यहां तक की कहानी अच्छे से क्लियर है। फिर बोला गया था उसके द्वारा वर्ष के अंत में देय आयकर की गणना कीजिए। हमें आयकर की गणना करना है। सभी बचत जो है वो एक लाख रुपए तक कर मुक्त है, यानी कि एक लाख रुपए तक उनका बचत होता है तो उसमें कोई भी उनको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। एक लाख से ज्यादा उनका अगर बचत होता है तो उस बचत पर उनको भी टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। फिर आयकर की दरें निम्नानुसार है। फिर क्या बोला गया है कि दो लाख रुपए तक उनको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा, बिल्कुल सर। दो लाख एक रुपए से पांच लाख रुपए तक दस प्रतिशत देना पड़ेगा टैक्स। फिर बोला गया है पांच लाख एक रुपए से दस लाख रुपए तक बीस प्रतिशत टैक्स देना पड़ेगा। फिर आगे क्वेश्चन बोला गया था शिक्षा उपकर देय आयकर का दो प्रतिशत लगेगा। फिर माध्यमिक और उच्च शिक्षा उपकर देय आयकर का एक प्रतिशत आपको देना पड़ेगा टैक्स। बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी क्लियर है। बहुत लंबा चौड़ा क्वेश्चन दिख रहा है, ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो आई ए एस लेवल की तैयारी करते हैं ना, एक कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करते हैं, वो भी इस प्रश्न को पढ़ते हैं, वो भी इस प्रश्न को पढ़ते हैं। बहुत खूबसूरत क्वेश्चन है। केवल कक्षा दसवीं नहीं, केवल कक्षा दसवीं नहीं, आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करोगे, जो भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करोगे उस बेस से भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला। आ जाओ देखो, चलिए अब इस क्वेश्चन में रखा कुछ नहीं, बस आपको लिखने का फॉर्मेट सीखना है। इसमें हिंदी वाले स्टेटमेंट ज्यादा आने वाला है, जो गणित का कैलकुलेशन वगैरह है ना वो बहुत कम आएगा, बस हिंदी को लिखने का फॉर्मेट आपको सीखना पड़ेगा। देखो अब अपने हल की शुरुआत कैसे करेंगे कि आपको पांच में से पांच अंक मिले। देखो सबसे पहले यहां पर डालो हेडिंग, क्या डालोगे? हल। यहां पर हल, ठीक है, चलो हल। अब देखो अपने हल की शुरुआत कहां से करेंगे, तो पहले लाइन में बोला गया था कि शासकीय कर्मचारी की वार्षिक आय चार लाख दस हजार रुपए है। तो इसी बात को सबसे शुरू लाइन में मैं लिखना चाहूंगा। कैसे लिखूंगा देखो, तो यहां पर हम लिखेंगे शासकीय कर्मचारी, थोड़ा सा लंबा जाएगा ये वीडियो जो है, शासकीय कर्मचारी, लेकिन धैर्य धैर्य बनाकर रखना है आपको, ठीक है। हर एक चीजों को नोट करते हुए चलना, बारीकी से समझते हुए चलना है। शासकीय कर्मचारी की वार्षिक आय, वार्षिक आय, वार्षिक आय बराबर, चलो क्या दिया था हमें, दिया हुआ था चार लाख दस हजार रुपए, चार लाख दस हजार रुपए हमें वार्षिक आय भैया दिया हुआ था उन कर्मचारी की, ठीक है। शासकीय कर्मचारी की वार्षिक आय कितनी है? चार लाख दस हजार रुपए। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी क्लियर है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि वह तीन जगह बचत कर रहा है, कितनी जगह? तीन जगह बचत कर रहा है। तो हम यहां से क्या करेंगे, कुल बचत निकाल लेते हैं। आ जाओ, बिल्कुल देखो तो बचत, यहां पर मैं लिखा बचत, देखो बचत, सबसे पहले हम बात करेंगे इस बचत पर। किस पर? बचत पर बात करने वाले हैं। तो तीन जगह वह बचत कर रहा है, कहां कहां पर बचत कर रहा है? देखो पहला नंबर, पहला नंबर में बचत कर रहा है वह सामान्य भविष्य निधि में। तो सामान्य भविष्य निधि में जमा की गई राशि, ऐसा करके लिखेंगे, ये हो जाएगा सामान्य सामान्य भविष्य निधि में जमा की गई राशि, जमा की गई राशि बराबर, देखो तो सरकारी जो कर्मचारी है वो प्रति माह चार हजार रुपए जमा कर रहा है और पूरा एक साल तक जमा करेगा तो एक साल में कितना रुपया हो जाएगा? आप क्या करेंगे सर, चार हजार को कर देंगे बारह से गुणा, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं, तो आपको यहां पर मिल जाएगा अड़तालीस हजार रुपए। अड़तालीस हजार रुपए कहां पर जमा किया जा रहा है? तो जमा किया जा रहा है सामान्य भविष्य निधि में जमा की गई राशि कितनी है? अड़तालीस हजार रुपए। सर यहां तक की भी कहानी अच्छे से क्लियर है। दूसरा नंबर देखो, दूसरा नंबर कहां पर बचत कर रहा है? तो दूसरा नंबर जो बचत कर रहा है वो है वार्षिक जीवन प्रीमियम खरीदता है, ठीक है। तो यहां पर हम लिखेंगे वार्षिक जीवन वार्षिक जीवन बीमा प्रीमियम में जमा की गई राशि। चलो तो यहां पर हम लिखेंगे वार्षिक वार्षिक जीवन बीमा प्रीमियम, जैसा दिया है उसी के अकॉर्डिंग लिखेंगे, ठीक है। तो वार्षिक जीवन बीमा प्रीमियम में जमा की गई राशि में जमा की गई राशि बराबर, देखो तो वार्षिक जीवन बीमा प्रीमियम में जमा की गई राशि कितनी है? चलो वापस अपने प्रश्न पर और देखते हैं। तो कितना है भैया, यहां पर दिया गया था चौबीस हजार रुपए। क्या है? चौबीस हजार रुपए। तो चिपकाओ, ये हो जाएगा चौबीस हजार रुपए। देखो ये हो चुका चौबीस हजार रुपए सर, बिल्कुल यहां तक की भी कहानी अच्छे से क्लियर है, ठीक है। तीसरा जगह और कहां पर उन्होंने बचत किया हुआ है? तो तीसरा जगह देखो यहां पर बोला गया है कि राष्ट्रीय बचत पत्र खरीदता है, तो राष्ट्रीय बचत पत्र में जमा की गई राशि, आ जाओ बिल्कुल। तो तीसरा नंबर राष्ट्रीय बचत पत्र में जमा की गई राशि, जमा की गई राशि, देखो तो कितना रुपया जमा किया गया, चलो बताओ। ये जमा किया गया था पच्चीस हजार रुपया। कितना? पच्चीस हजार रुपया जमा किया गया था, ठीक है। तो जो सरकारी कर्मचारी है वो तीन जगह बचत कर रहा है। पहला नंबर सामान्य भविष्य निधि में अड़तालीस हजार रुपए, वार्षिक जीवन बीमा प्रीमियम में चौबीस हजार रुपए और राष्ट्रीय बचत पत्र में पच्चीस हजार रुपए बचत करता है सर। बिल्कुल यहां तक की कहानी क्लियर है। अब हम यहां पर निकाल लेते हैं कुल बचत। क्या निकालेंगे? कुल बचत निकाल लेते हैं। देखो तो यहां पर यह हो जाएगा कुल बचत बराबर कुल बचत, देखो ये हो गया कुल बचत।
सबको क्या करेंगे, जोड़ देंगे, सबको क्या करेंगे, जोड़ देंगे। चलो जोड़ देते हैं, देखो ये हो जाएगा बराबर। तो पहला नंबर में दिया गया था अड़तालीस हजार रुपए, अड़तालीस हजार रुपए प्लस, फिर दूसरा नंबर का बचत जो है वो चौबीस हजार रुपए का है, चौबीस हजार रुपए प्लस, फिर तीसरा नंबर को जो बचत है वो क्या है, पच्चीस हजार रुपए है, ठीक है। सबको जोड़ेंगे, तीनों को जोड़ेंगे तो हमें मिल जाएगा संतानवे हजार रुपए। कितना, संतानवे हजार रुपए मिल चुका। संतानवे हजार रुपए का उनका क्या है, बचत है। इतना रुपए उन्होंने बचत किए हुए है संतानवे हजार रुपए में पूरे एक साल के लिए। इतना करते ही आपको थोड़ा सा रुकना है और सोचना है और प्रश्न के ओर हम वापस चलना चाहेंगे। देखो प्रश्न में क्या बोला गया था, यहां पर देखो सबसे लास्ट लाइन को, सभी जो बचत है वो एक लाख रुपए तक कर मुक्त है। यानी कि एक लाख रुपए तक उन्होंने अगर बचत किया तो उनको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा अपनी बचत पर। उनकी जो बचत है वो एक लाख से कम है, संतानवे हजार रुपए है, तो संतानवे हजार रुपए में एक रुपए भी उनको टैक्स नहीं देना पड़ेगा अपनी बचत पर। यही जो है वो एक लाख से ऊपर रहता है, एक लाख दस हजार या फिर एक लाख बीस हजार रुपए, तब उनको जो है टैक्स देना पड़ता अपनी बचत पर भी। यहां पर अपनी बचत पर कोई भी टैक्स उनको नहीं देना पड़ेगा। अब इस बात को हम यहां पर बेहतरीन तरीके से लिखना चाहेंगे। देखो अब लिखेंगे कैसे, देखो चलिए आ जाइए। देखो तो यहां पर क्या बोला गया था कि सभी जो बचत है वो एक लाख रुपए तक कर मुक्त है। तो यहां पर हम लिखेंगे चूंकि चूंकि सभी बचत, चूंकि सभी, इसमें लिखने के ही नंबर मिलते हैं, हिंदी के लिखने के ही नंबर मिलते हैं, तो पूरा फॉर्मेट जो मैं लिखवा रहा हूं उसको भी आपको लिखना पड़ेगा। सभी बचत एक लाख रुपए तक कर मुक्त है, तक कर मुक्त है, मुक्त है, बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी क्लियर है। इसलिए इसलिए संतानवे हजार इसलिए संतानवे हजार रुपए में कोई भी आयकर नहीं देना होगा, कोई भी आयकर नहीं देना होगा, नहीं देना होगा। बिल्कुल सर, ये लाइन भी हम अच्छे से क्लियर है। तो जैसे हमने भी आयकर किसके लिए निकाला हुआ था, बचत के लिए निकाला हुआ था, अब इसी प्रकार से हम निकालेंगे दान के लिए, क्योंकि वो दो जगह दान भी तो कर रहे हैं ना। तो चलिए अब दूसरा नंबर डालेंगे हम हेडिंग दान के लिए। देखो यहां पर लिखो दान, देखो ये हो चुका दान, देखो दान, देखो तो दो जगह दान किया जा रहा है, कहां कहां पर दान किया जा रहा है इस बात को हम यहां पर मेंशन करेंगे। देखो पहला नंबर जो दान किया जा रहा है वो कहां पर, प्रधानमंत्री राहत कोष में जमा की गई राशि, जो कि सौ प्रतिशत क्या है, कर मुक्त है। तो प्रधानमंत्री राहत कोष में बीस हजार रुपए दान किया जाता है। तो इस बात को हम लिखेंगे प्रधानमंत्री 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 राहत कोष राहत कोष में जमा की गई राशि में जमा की गई राशि, ठीक है, राशि बराबर, देखो तो कितना रुपया जमा किया गया है, बीस हजार रुपए। तो यहां पर ये हो जाएगा बीस हजार रुपए, ठीक है, ये हो चुका बीस हजार रुपए। सर बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी अच्छे से क्लियर है। दूसरा जगह और दान किया जा रहा है, कहां पर दान किया जा रहा है अब इसको देखते हैं। तो कहां पर दान कर रहे हैं, वृद्धा आश्रम में। तो वृद्धाश्रम में दान की गई राशि, वृद्धा आश्रम में जमा की गई राशि लिख लेते हैं, जमा की गई राशि या फिर दान की गई राशि, जमा की गई राशि बराबर बराबर, देखो बराबर। तो कितना रुपए दान किया गया है वृद्धाश्रम में, बारह हजार रुपए। कितना, बारह हजार रुपए। तो ये हो जाएगा बारह हजार रुपए, ठीक है सर, बिल्कुल यहां तक की भी कहानी क्लियर है, बारह हजार रुपए। तो कुल दान निकाल लेंगे, बिल्कुल यहां पर कुल दान निकालो, आ जाओ, देखो कुल दान ये हो जाएगा, कुल दान कितना रुपए का दान किया गया बराबर कुल दान बराबर, देखो कुल दान बराबर कितना हो जाएगा। तो पहले बीस हजार रुपए का दान किया गया था, फिर बारह हजार रुपए का दान किया गया है, दोनों को हम जोड़ने वाले हैं। तो जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखो दोनों को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा बत्तीस हजार रुपए। क्या हो चुका, बत्तीस हजार रुपए दान किया गया। देखो यहां तक की भी कहानी क्लियर है। देखो सर अब यहां पर इतना करते ही आपको जाना है प्रश्न में और सोचना है क्या। देखो कि बोला गया था कि प्रधानमंत्री राहत कोष में जो जमा की गई राशि है वो वो जो है सौ प्रतिशत कर मुक्त है, यानी कि जितना रुपया जमा करेगा उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, जितना रुपया जमा करेगा उस पर कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। यानी कि ये जो बीस हजार रुपया दान किया गया था ना, इस बीस हजार में उनको कोई भी टैक्स नहीं भरना पड़ेगा। फिर सेकेंड लाइन में बोला था कि वृद्धाश्रम में जो बारह हजार रुपया जमा किया जा रहा है ये पचास प्रतिशत क्या है, कर मुक्त है, यानी कि पचास परसेंट में उनको टैक्स देना पड़ेगा। तो बारह हजार का मुझे निकालना है पचास प्रतिशत, तो ये आएगा छह हजार रुपये। तो छह हजार रुपये में क्या करना पड़ेगा, उनको देना पड़ेगा टैक्स। क्या करना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा, आयकर देखना पड़ेगा। अब यहां पर हम लिखेंगे इस बात को, कैसे लिखेंगे देखो, हाँ देखो यहां पर हम लिखेंगे कैसे, इस बात को हम लिखना चाहते हैं तो लिखेंगे कैसे, मुद्दा यह है। देखो तो हमें पता है कि बारह हजार का हमें निकालना है पचास प्रतिशत, क्योंकि पचास प्रतिशत में क्या दे रहे हैं, टैक्स दे रहे हैं, ठीक है। तो अब हम यहां पर यह निकालेंगे कि वह दान जिस पर कोई भी आयकर नहीं देना है, तो हम यहां पर लिखेंगे वह दान, वह दान जिस पर जिस पर कोई भी आयकर कोई भी कोई भी आयकर नहीं देना है, आयकर नहीं देना है। देखो बराबर, तो क्या बोला गया था कि बीस हजार रुपए पर कोई भी टैक्स आपको नहीं देना है, तो ये हो जाएगा बीस हजार रुपए। बीस हजार रुपए में हमें कोई भी टैक्स नहीं देना है, जो टैक्स देना है वो बारह हजार रुपए में देना है। और बारह हजार के लिए क्या बोला गया था कि बारह हजार रुपए जिसका पचास प्रतिशत कर मुक्त है, यानी कि पचास परसेंट में आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो पचास परसेंट निकाल लेंगे हम किसका, बारह हजार का। बारह हजार का हम पचास प्रतिशत निकाल लेते थे, बिल्कुल निकाल लेंगे। ये हो चुका बटे में सौ, ठीक है। चलो अब इसको हल करेंगे तो दो जीरो से ये दो जीरो नहीं पड़ चुका, तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, तो बीस हजार। देखो इसको इधर सॉल्व करता हूँ, नेक्स्ट स्लाइड में सॉल्व करता हूँ ताकि आपको भी अच्छे से दिख जाए, ठीक है। चलो आ जाओ, तो बराबर बीस हजार, बीस हजार रुपये हो चुका है ये बीस हजार, ठीक है, प्लस अब हम यहाँ पर बारह हजार का पचास परसेंट निकालेंगे तो ये हो जाएगा, आधा कर देंगे बस छह हजार, दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा छब्बीस हजार रुपए। क्या मिल चुका हमें, छब्बीस हजार रुपए निकल चुका। अब ये छब्बीस हजार रुपए क्या है, तो ये छब्बीस हजार वह राशि है जिस पर कोई भी टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, कोई भी हमें टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पर क्या क्या अभी तक हमने क्या क्या निकाला हुआ है, हमने यहाँ पर सबसे पहले निकाला हुआ था बचत, बचत यानी कि संतानवे हजार रुपए, संतानवे हजार रुपए में उनको कोई भी टैक्स नहीं भरना पड़ेगा। और हमने यहाँ पर निकाल लिया हुआ था दान के लिए, तो छब्बीस हजार जो दान की गई राशि है इस पर कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला है। तो वह राशि हमें पता चल चुकी है जिस पर कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला है। अब यहां पर हम इस बात को लिखना चाहेंगे, देखो तो हम यहां पर लिखेंगे कर मुक्त राशि, कर मुक्त राशि, देखो कर मुक्त राशि बराबर, कर मुक्त राशि बराबर, देखो सबसे पहले हमें यहां पर पता था संतानवे हजार पर कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला है, और यहां पर ये छब्बीस हजार, इस छब्बीस हजार पर भी कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला है। तो बराबर दोनों को हम जोड़ेंगे तो तीन जीरो यहां पर भी दिख रहा है, तीन जीरो यहां पर भी दिख रहा है, तीन जीरो पहले मैं चिपका दिया, सात और छह, सात और छह को हम जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा तेरह, तेरह का अभी भी हासिल में एक बचा हुआ है, ये हो जाएगा दस, दस और ये दो, ये हो जाएगा, ठीक है, एक लाख तेईस हजार रुपए, एक लाख तेईस हजार रुपए, एक लाख तेईस हजार रुपए जो है वो टैक्स फ्री है, यानी कि एक लाख तेईस हजार रुपए में उनको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। और उस सरकारी कर्मचारी की वेतन कितना है, उनका वेतन है चार लाख दस हजार रुपए। और हमने यहां पर क्या निकाल लिया कि एक लाख तेईस हजार में उनको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। यहां तक की कहानी अच्छे से क्लियर है सर, बिल्कुल। तो हमें यहां पर पता चल चुका है कि कर मुक्त राशि जो है वो एक लाख तेईस हजार रुपए। तो कर योग्य राशि क्या है, तो कर योग्य राशि, बिल्कुल यहां पर आ जाओ, तो ये हो जाएगा कर योग्य राशि, कर योग्य राशि, कर योग्य राशि। देखो टोटल जो उनकी आय है वो है चार लाख दस हजार रुपए, उनका वेतन कितना है चार लाख दस हजार रुपए। अब बोला गया है कि एक लाख तेईस हजार में कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला, तो यहां पर मैं माइनस कर दूंगा, ये हो जाएगा एक लाख तेईस हजार रुपए, बिल्कुल सर एक लाख तेईस हजार रुपए, ठीक है। तो चार लाख दस हजार में जब हम एक लाख तेईस हजार घटाएंगे तो हमें मिल जाएगा दो लाख सत्तासी हजार रुपए, दो लाख सत्तासी हजार रुपए। अब ये दो लाख सत्तासी हजार रुपए में उनको टैक्स देना पड़ेगा। यह वह राशि है जिस पर उनको टैक्स देना पड़ेगा, वह सरकारी कर्मचारी को दो लाख सत्तासी हजार पर टैक्स भरना पड़ेगा, आयकर भरना पड़ेगा। अभी तक हमने क्या क्या किया हुआ है, तो हम सबसे पहले बचत के लिए निकाले, कुल बचत उनका कितना था, फिर हमने निकाल लिया दान, उनका बचत कितना था, फिर हमने यहाँ पर निकाल लिया कि कर मुक्त राशि कितनी है, तो कर मुक्त राशि कितनी है, एक लाख तेईस हजार रुपए है। फिर हमने निकाल लिया कि कर योग्य राशि क्या है, कि कितने रुपए पर उनको ब्याज देना पड़ेगा, ब्याज नहीं आयकर देना पड़ेगा, तो दो लाख सत्तासी हजार रुपए पर उनको टैक्स भरना पड़ेगा, आयकर भरना पड़ेगा। ठीक है, चलो वापस चलते हैं अपने प्रश्न पर और देखते हैं क्या बोला गया था। देखो तो प्रश्न में क्या बोला गया था कि यहां पर कर योग्य सीमा, अब इस टेबल का काम आ चुका है, अब इस टेबल को पढ़ते हैं। देखो तो बोला गया था कि दो, दो लाख रुपए तक शून्य परसेंट आपको देना पड़ेगा टैक्स, दो लाख रुपए पर शून्य परसेंट आपको देना पड़ेगा टैक्स। लेकिन उनका जो आय है यहां पर देखो, यहां पर कर योग्य राशि क्या है, दो लाख सत्तासी हजार रुपए, यानी कि सत्तासी हजार रुपए एक्स्ट्रा हो चुका है। अगर यहां पर दो लाख रुपए आता तो उनको कोई भी आयकर नहीं भरना पड़ता, लेकिन सत्तासी हजार रुपए एक्स्ट्रा आ चुका है। तो यहां पर दूसरे नंबर के कॉलम में क्या बोला गया था कि दो लाख एक रुपए से पांच लाख रुपए तक उनको देना पड़ेगा, दस प्रतिशत टैक्स देना पड़ेगा, यानी कि हम सत्तासी हजार रुपए के क्या निकालेंगे, टैक्स निकाल लेंगे। देखो तो यहां पर इस बात को हम लिखेंगे कैसे, देखो देखो इसलिए सत्तासी हजार का, या फिर इसी बात को हम यहां पर लिख लेते हैं, चूंकि करके लिख लेते हैं, चूंकि चूंकि करके लिख लेता हूं। देखो यहां पर क्या हो जाएगा, दो लाख रुपए तक आयकर शून्य है, चूंकि यहां पर हम लिखेंगे चूंकि दो लाख रुपए तक आयकर शून्य है, इसलिए इसलिए हम क्या करेंगे, सत्तासी हजार का निकाल लेते हैं, कितना, दस प्रतिशत निकाल लेंगे। दस प्रतिशत क्यों निकाल रहे हैं भैया, क्योंकि यहां पर बोला गया था प्रश्न में कि दो लाख से अगर एक्स्ट्रा होता है एक रुपये भी, तो दो लाख रुपए, दो लाख एक रुपए से पांच लाख रुपए तक आपको देना पड़ेगा दस प्रतिशत। तो उनका जो यहां पर बचत हुआ था वो कितना है, दो लाख सत्तासी हजार रुपए है। दो लाख से कितना एक्स्ट्रा है, सत्तासी हजार रुपए एक्स्ट्रा है, तो सत्तासी हजार पर उनको देना पड़ेगा दस प्रतिशत टैक्स। बिल्कुल यहां पर दे देंगे। ठीक हो, देखो यहां पर क्या जाएगा, तो सत्तासी हजार का मैं निकालने वाला हूं दस प्रतिशत, ये हो जाएगा दस प्रतिशत में, मतलब कि बटे में आ जाएगा ये सौ। ठीक है सर, बिल्कुल यहाँ तक की कहानी क्लियर है। ये दो जीरो से ये दो जीरो नहीं पड़ गया, तो हमें यहाँ पर क्या मिला, आठ सात मिला और दो जीरो चिपका देना, यानी कि आठ हजार सात सौ रुपए उनका हो चुका है टैक्स। क्या हो चुका है, उनका हो चुका है ये सर, ये टैक्स हो चुका है। बिल्कुल सर यहाँ तक की कहानी क्लियर है, आठ हजार सात सौ रुपए टैक्स हो चुका है। फिर यहाँ पर क्या बोला गया था, शिक्षा उपकर भी देना पड़ेगा, कितना प्रतिशत, तो देय आयकर का दो प्रतिशत। यहाँ पर जो हमने निकाला हुआ है ये ये क्या है आपका देय आयकर है। क्या है ये, देय आयकर है, देय आयकर क्या है, देय आयकर बराबर सत्तासी हजार रुपए हमें मिल चुका। शिक्षा उपकर हमें देना है दो प्रतिशत, शिक्षा उपकर कितना देना पड़ेगा, दो प्रतिशत, और कहां पर देंगे, तो देय आयकर का हम निकालेंगे दो प्रतिशत। ठीक है, तो यहां पर हम लिखेंगे अब नेक्स्ट करके, देखो देय आयकर, देखो शिक्षा उपकर निकालेंगे, शिक्षा उपकर, शिक्षा उपकर बराबर दो देय आयकर का दो प्रतिशत, देय आयकर देय आयकर का दो प्रतिशत, बिल्कुल सर। तो देय आयकर कितना निकाला था हमने, हमने निकाला हुआ था सत्यासी सौ रुपए, आठ हजार सात सौ रुपए, इसका निकालेंगे हम दो प्रतिशत, ठीक है सर, बिल्कुल यहां तक कि हम दो प्रतिशत निकाल लेंगे। चलो, तो ये दो जीरो से ये दो जीरो निपट गया, तो हमें क्या मिलेगा, सत्यासी का गुणा करेंगे दो से तो हमें मिल जाएगा एक सौ चौहत्तर रुपए। क्या मिल चुका, एक सौ चौहत्तर रुपए मिल चुका। शिक्षा उपकर उनको देना पड़ेगा एक सौ चौहत्तर रुपए देना पड़ेगा। फिर क्वेश्चन में और एक चीज बोला गया था कि माध्यमिक और उच्च शिक्षा उपकर देना पड़ेगा देय आयकर का एक प्रतिशत। तो माध्यमिक और, और उच्च शिक्षा उपकर, अब हम निकाल लेते हैं माध्यमिक और उच्च शिक्षा उपकर तथा माध्यमिक व माध्यमिक है ना, माध्यमिक माध्यमिक अच्छा लिखता हूं, माध्यमिक माध्यमिक व उच्च शिक्षा उपकर, उच्च शिक्षा उपकर उपकर बराबर कितना देना पड़ेगा, देय आयकर का एक प्रतिशत। तो यहां पर हम लिखेंगे देय आयकर, देय आयकर का एक प्रतिशत, एक प्रतिशत। अब देय आयकर हमारा था सत्यासी सौ रुपए, सत्यासी सौ रुपए था, इसका निकालेंगे एक प्रतिशत, बिल्कुल सर निकालेंगे, आ जाओ। तो ये दो जीरो से ये दो जीरो निपट गया, तो हमें क्या मिला, सत्यासी रुपए। क्या मिला बच्चों, सत्यासी रुपए मिला। तो उनका कुल यहां पर आयकर कितना हो जाएगा, कितना टैक्स देना पड़ेगा। अब यहां पर हम टोटल निकाल लेते हैं। अतः कुल आयकर, अतः कुल आयकर, कुल आयकर बराबर, देखो कुल आयकर बराबर, तो सबसे पहले हमने यहां पर देय आयकर निकाला हुआ था सत्यासी हजार सत्यासी सौ रुपए, सॉरी हजार बोल दिया मैं, सत्यासी सौ रुपए, ठीक है, सत्यासी सौ रुपए निकाला था। फिर शिक्षा उपकर लगा हुआ था एक सौ चौहत्तर रुपए, यहां पर आ चुका एक सौ चौहत्तर रुपए। फिर माध्यमिक व उच्च शिक्षा उपकर दिया था एक प्रतिशत, जो कि हमें मिला हुआ सत्यासी रुपए, तो धन करेंगे सत्यासी रुपए, ठीक है, तो ये हो चुका धन बराबर। तो कुल आयकर हमें यहां से मालूम होने वाला, देखो तीनों को जोड़ने वाला है, तो तीनों को जोड़ेंगे, चलो आ जाओ, सत्यासी सौ में हम जोड़ेंगे एक सौ चौहत्तर को और इसमें हम जोड़ने वाले हैं सत्यासी को सर, बिल्कुल सर जोड़ देंगे। देखो सात और चार हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह का एक आ चुका हासिल में आ चुका एक, ये सात और एक आठ हो जाएगा, आठ और आठ सोलह जाएगा, सोलह का छह हासिल में आ जाएगा एक, ठीक है, सात और एक आठ, आठ और एक नौ हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा आठ, यानी कि आठ हजार नौ सौ इकसठ रुपए, आठ हजार नौ सौ इकसठ रुपए, आठ हजार नौ सौ इकसठ रुपए ये भरना पड़ेगा उनको टैक्स, उनको भरना पड़ेगा टैक्स। ये हमारा फाइनल आंसर होता है। ये आठ हजार नौ सौ इकसठ रुपये क्या है, उस सरकारी कर्मचारी को इतना रुपए उनको टैक्स भरना पड़ेगा उस वित्तीय वर्ष। कौन से वित्तीय वर्ष की बात हो रही थी, तो वे वित्तीय वर्ष की बात हो रही थी दो हज़ार तेरह और चौदह में। तो दो हज़ार तेरह और चौदह में उस सरकारी कर्मचारी को कितना रुपया देना पड़ेगा गवर्नमेंट को? आठ हजार नौ सौ इकसठ रुपया देना पड़ेगा। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। मैं मानता हूं कि थोड़ा सा लंबा गया हुआ है, अगर आपने अच्छे से सुना हुआ है, हर एक चीज़ों को पॉइंट करते हुए नोट डाउन करते हुए चला हुआ सीखा हुआ है, तो बिल्कुल इस तरह से जितने भी आपको क्वेश्चन देने वाले हैं आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हो। जैसे मैंने आपको लिखने का फॉर्मेट बताया उसी फॉर्मेट को आप लोग अप्लाई करना पड़ेगा। इसमें maths का पार्ट कम आता है, इसमें हिंदी का लिखने का ज़्यादा रहता है। बहुत बेहतरीन सा हमारा ये हल दिख रहा है, देखो। चलिए तो आज की इस क्लास को हम यहीं पर खत्म करना चाहेंगे। और आज इस तरह से हमारे जो अध्याय है, अध्याय आठ, अध्याय आठ कहो या फिर यूनिट नंबर तीन कहो, इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। हमने वापस से सात नंबर की तैयारी कर लिया है, तीन हमारा यूनिट कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम नेक्स्ट क्लास में अपने नेक्स्ट यूनिट को स्टार्ट करने वाले हैं, अगले चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं। तब तक के लिए आप क्या करेंगे, आज जो मैंने पढ़ाया है उसको बिल्कुल अपने फेयर कॉपी में बाकायदा एकदम अच्छे से हैंड राइटिंग बनाते हुए नोट डाउन करना है और बार बार इन प्रश्नों को प्रैक्टिस करते रहना है। मैं मिलूंगा नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you very much.